ऐसा नहीं है कि केवल द्वापर में ही भगवान का दर्शन होता रहा हो। ऐसा नहीं है। कल युग में भी भगवान का दर्शन होता है। हमारे अनंतर स्रीव हुशित पंधर सांचायरे प्रेम आवतार स्वामी सी राम अर्शन देव अगवान। स्वामी जी महारत प्रेम समाधी लगा करके बैठते थे। दो दो चार चार ददस तिन पंधरा पंधरा दिन वैसे ही रोते हुए। पैठे रहते हैं कहीं गिर जाते हैं मुर्चित हो जाते हैं। तो कई बार उनको धाकुरी स्वयम सम्हालने के लिए आते थे। भगवान की सरण भी चला भर जाए। दुनिया किसी को नहीं समालता है। अगर वास्तों में समालता है तो केवल परमात्मा समालता है। अच्चाही बताओ हम संतों को समालने वाला कौन भी हैं। हम लोगों ने अपने मा छोड़े पिता छोड़े। भाई छोड़े, मित्र छोड़े, स्वजन संबंधी छोड़ा, हम लोग के तो आगे पीछे कोई नहीं है, पुराने लोगे कहावत कहा करते थे, आगे नात, बाचे पड़ा, अताके नाओं को रूबे गद़ा, हम संतों की तो यह सिद्धी है, कि अनाथों के नाथ ठाकुर जी विराजमान है, हम उनकी सरण में रहकरके उनका भजन करते हैं, तो स्वयम ही आकरके वो स्वयम समाद और ठाकुर जी ने अपने भद्धों को शमालने की प्रतिक्या कर रखी है. भाक्त कैसा भी हो ज्ञान से सुने इस कान से उस कान में निकाले नहीं हर्द्यंगम करें भगवान ने प्रतिक्या किये सर्व धर्मान परित्यज्य मामेकं सरनम्रज अहंक्वा सर्व पापे भो मौक्षै इस्या मां सुचा अनन्यां सिंक्यंक्तो मां ये जना परियुपासते तेसां सतत युक्ता योगत्षे मंबहा म्याह मौक्षै अनन्यता पुर्वक अगर कोई मेरा चिंतर करता है भाजन करता है तो अब मैं उसके योग छेम की चिंता स्वयम करता हूँ भागतों को रोटी की चिंता किया उश्यक्ता नहीं है क्यों उनके स्वामी स्वयम रोटी देने वाले बैठे दिया है रोटी लूगा नीकी राखे आगी हूंको बीद भागे भाजन करने वाले को रोटी तो मिलती है भाजन करने वाले को ठाकुर जी अपनी गोद में बैठाते हैं और सीधे अपने धाम को लेकर के चले जाते हैं अपने थाम ले जाते हैं सर्तिये की भाजन भाजन में इस्थित हो कि यह नहीं कि भाजन छोण करके दुनिया के खट करम करें गया हम घर के काम को करना बंद कर देए जोई घर के काम करना बंद कर देए बंद करने के अभश्यक्ता नहीं जैसे असनान करते हूं एसे असनान करो जैसे भोजन करते हूं वैसे भोजन करो जैसे भोजन बनाते हूं वैसे भोजन बनाओ जैसे नूक्री करे हो वैसे नूक्री करो जैसे खेती करे हो वैसे खेती करो सब कुछ करो पर ये सोच लो कि हम ठाकुर्धी की सेवा कर रहें किसी और की सेवा ने करें अगर ये करने लग जाओगे तो तुम्हारा भजन बग जाएगा भजन कुछ और थोड़ी है भजन सब्द निश्पन लगवाए है शेवा कमने अर्थ में तो हमको सेवा करना है आप हमारे संत वानी चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हाँ बैल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल न भूले ताकि हमारी किसी भी वीडियो की सूचना सबसे पहले आपको मिले